Drishti IAS के डेली करेंट न्यूज प्रोग्राम में आपका स्वागत है। डेली करेंट न्यूज में चर्चा का विषय है India US clean energy agenda 2030 partnership. प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी और अमेरिका के राष्ट्रपति जो बिडेन ने भारत अमेरिका जलवायु और स्वच्छ ऊर्जा एजेंडा 2030 पार्टनरशिप की शुरुआत की। इसकी घोषणा अमेरिका द्वारा आयोजित Leaders Summit on Climate में की गई। इस पहल की शुरुआत करते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि भारत एक जलवायु जिम्मेदार यानी क्लाइमेट रिस्पॉन्सिबल विकासशील देश है। उन्होंने कहा कि जलवायु जिम्मेदार विकासशील देश होने के नाते भारत में सतत विकास के लिए कार्य करने वाले पार्टनर देशों का स्वागत है। प्रधानमंत्री ने कहा कि इस पार्टनरशिप से ग्रीन फाइनेंस और clean technologies प्रदान करके अन्य विकासशील देशों की भी मदद की जा सकती है। भारत अमेरिका स्वच्छ ऊर्जा पहल के माध्यम से दोनों देश मिलकर निवेश जुटाने में मदद करेंगे, स्वच्छ प्रौद्योगिकियों का प्रदर्शन करेंगे और ग्रीन सहयोग को बढ़ावा देंगे। प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत ने विकास की चुनौतियों के बावजूद स्वच्छ ऊर्जा, ऊर्जा दक्षता, वन रोपण यानी एफॉरेस्टेशन और जैव विविधता के लिए कई साहसिक कदम उठाए हैं। भारत ऐसे देशों में शामिल है जिनका नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशंस यानी एनडीसीज 2 डिग्री सेल्सियस से सगत है। नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशंस प्रत्येक देश द्वारा परिभाषित लक्ष्य है जो ग्लोबल वार्मिंग को 2 डिग्री सेल्सियस से नीचे यानी 1.5 डिग्री सेल्सियस रखने के लिए पेरिस समझौते के उद्देश्य को प्राप्त करने में मदद करते हैं। भारत ने 2030 तक गैर जीवाश्म ईंधन स्रोतों से 40% ऊर्जा उत्पन्न करने का लक्ष्य रखा है। भारत का प्रति व्यक्ति कार्बन फुटप्रिंट वैश्विक औसत से 60% कम है। भारत ने वर्ष 2030 तक 450 मेगाहर्ट्ज नवीकरणीय ऊर्जा का लक्ष्य रखा है। 2030 तक अमेरिका ने 2005 के स्तर से उत्सर्जन में 50 से 52% की कटौती करने का वादा किया। यह पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा द्वारा निर्धारित 2015 के लक्ष्यों से दोगुनी है। पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने पेरिस समझौते से अमेरिका को अलग कर लिया था। आपको बता दें कि कुछ महीने पहले ही अमेरिका पेरिस समझौते का फिर से हिस्सा बना है। अपने संबोधन में बिडेन ने कहा कि अमेरिका विकासशील देशों के लिए अपने सार्वजनिक जलवायु वित्त पोषण विकास कार्यों को दोगुना करेगा। इसके साथ साथ 2024 तक विकासशील देशों में जलवायु अनुप्रयोगों के लिए सार्वजनिक वित्त पोषण को तीन गुना करेगा। भारत अमेरिका स्वच्छ ऊर्जा पार्टनरशिप के उद्देश्य निम्नलिखित हैं। वित्त जुटाना, स्वच्छ ऊर्जा परिनियोजन को गति देना होगा, डीकार्बोनाइज सेक्टर्स के साथ साथ उद्योग, परिवहन, ऊर्जा और इमारतों के निर्माण इत्यादि क्षेत्रों के लिए आवश्यक नवीन स्वच्छ प्रौद्योगिकियों का प्रदर्शन करना, जलवायु संबंधी प्रभावों के जोखिमों को मापने, प्रबंधन करने और अडेप्ट करने की क्षमता का निर्माण करना।